हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे इंस्टेंट रसीला बेसन का halwa. इसको बनाने में मैक्सिमम आपको पाँच से सात मिनट का ही टाइम लगेगा। बहुत ही इंस्टेंट सी रेसिपी है और देखने में जितना टेम्पटिंग लग रहा है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसको बनाने के लिए टाइम भी बिल्कुल कम लगता है। ज़रूर ट्राई करिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चाशनी बना लेंगे। मैंने यहाँ पे पौना कप चीनी लिया है। आप चाहें तो एक कप के लिए एक कप चीनी बराबर भी ले सकते हैं। साथ में ऐड करेंगे तीन कप पानी। अगर आप इसमें कुछ फ्लेवर ऐड करना चाहते हैं जैसे कि इलायची, केवड़ा एसेंस या फिर केसर, तो आप इसी टाइम पे ऐड कर लीजिए। जैसे जैसे ये कुक होगा तो चीनी बिल्कुल मेल्ट हो जाएगी। फ्लेम मैंने शुरुआत से आखिर तक बिल्कुल हाई ही रखा था, बीच बीच में चला लिया था। चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो गई है और तेज़ी से उबाला आ जाए तो फ्लेम ऑफ करके अपने साइड में रख देना है। उसको कवर करके रख दीजिए तो वो थोड़ा सा गर्म ही रहेगा। यहाँ पे मैंने आधा कप जमा हुआ घी लिया है। अगर आप पिघला हुआ घी ले रहे हैं तो आपने पौना कप लेना है। दो टेबलस्पून घी मैंने पीछे बचा लिया है जो हम आखिर में ऐड करेंगे। घी पूरी तरह से मेल्ट हो गया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए घी। बेसन मैंने एक कप लिया था और ये देखिए आप देख सकते हैं थोड़ा सा दानेदार है। अगर आपका बेसन दानेदार नहीं है तो एक चम्मच आप इस समय ना साथ ही में सूजी ऐड कर लीजिए, एक छोटा सा टीस्पून, और इसको अच्छे से आपने भून लेना है। अब यहाँ देख सकते हैं आप बेसन पूरा घी एब्जॉर्ब कर लिया है और आप इसका कलर देख सकते हैं वाइट सा हो गया है। तो इसको आपने चलाते हुए भून लेना है। फ्लेम मीडियम ही रखिएगा, बहुत लो फ्लेम पे ना इसको टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। बेसन फूल गया है, बबल्स आ रहे हैं इसके अंदर, और जैसे जैसे ये सिकेगा तो इसका कलर ऐसे लाइट गोल्डन हो जाएगा। ये देखिए, इससे ज़्यादा हमने ब्राउन नहीं करना है वरना जो halwa है उसका कलर और टेस्ट दोनों ही चेंज हो जाता है। यहाँ पे मैंने फ्लेम ऑफ कर लिया है। ऑफ करके थोड़ा थोड़ा चाशनी तीन से चार बैचेस में ऐड करिए ऐसे, और उसको कवर कर ले तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए, ताकि वो उबल कर बाहर नहीं आए। उसके बाद मैंने खोल कर चला लिया है और अभी आपने फ्लेम ऑन कर लेना है। ऑन करके इसको कंटिन्यूस आपने चला लेना है। जैसे जैसे ये सिकेगा ये चाशनी अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा और ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा थिक हो गया है। बेसन का halwa बहुत ज़्यादा ड्राई हमने बिल्कुल भी नहीं करना है। इस स्टेज पर जैसे ये थोड़ा सा इस तरह से थिक हो जाता है तो हमने इसको कवर करके आधे मिनट के लिए स्टीम में कुक कर लेना है ताकि halwa अंदर से अच्छे से कुक हो जाए। इसके बाद मैंने यहाँ पर इसको एक बार खोल कर चला लिया है। आप देख सकते हैं ये फॉर्म होने लगा है और नीचे देखिए एक साइड पे गैदर होने लगा है, घी भी साइडों पर आप देखिए रिलीज़ होने लगा है। तो इसको हमने एक बार फिर से मिक्स कर लेना है। ये जो दो टेबलस्पून घी हमने बचा लिया था ना आधा कप में से, वो मैं अभी यहाँ पे ऐड कर लूँगी और इसको अपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे एक शाइन और ग्लेज़ भी आ जाता है और टेस्ट बहुत एनहांस होता है हलवे का। तो मिक्स करके आधे मिनट के लिए फिर से हम उसको कुक कर लेंगे। अब यहाँ पे साइड पर आप देखिए घी पूरी तरह से जो हमने ऐड किया था वो रिलीज़ हो गया है। एक बार हम इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पे मैं आपको कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, इससे ज़्यादा इसको ड्राई बिल्कुल मत करिए क्योंकि जैसे ही बेसन का halwa ठंडा होता है ना तो ये अपने आप ही थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है और ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी पे आ जाता है। तो जो घी बच गया था बचा कुचा वो भी मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया। आप चाहें तो ऊपर वाला जो घी मैंने ऐड किया है ना वो आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं।
तो परफेक्ट बेसन का halwa बन के तैयार है। फ्लेम बिल्कुल ऑफ कर दिया है मैंने और अब हम इसको सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, ये ऑलमोस्ट फॉर्म हो गया है। लग रहा है ना मज़ेदार, बहुत ही टेम्पटिंग है ये। तो बस जैसे ये ठंडा हो गया था ना, तो मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी पे आ गया और चम्मच पर भी बिल्कुल नहीं चिपक रहा है अभी। तो यहाँ पे मैंने इसको सर्व कर लिया है। आप अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट्स, नट्स के साथ इसको सर्व करिए। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलूंगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching the video. Take good care. अल्लाह हाफिज़। Bye bye.